Hello so S K electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे, अच्छे ही आप रहोगे। दोस्तों किंग साउंड का मेरे पास साउंड सिस्टम आया रिपेयर होने के लिए। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है कि ये शॉप पे से भी आया था एक दो की रिपेयर होके, इसमें समस्या क्या है वो समस्या नहीं लिखी, मैं अभी आपको पहले समस्या दिखाऊंगा। इसकी आवाज़ बढ़ाते फुल करती अभी अब बेस फट रही है, मतलब आवाज़ फटती है, पहले नहीं फटती थी। इसमें क्या किया, स्पीकर भी चेंज करा लिया कस्टमर ने, बहुत कुछ करा के देखिए। अब मैं आपको दिखा दूँ, थोड़ा ध्यान देना, ये देखिए देखिए। ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया, मैंने यहाँ पे आवाज़ फुल करके दिखाई थी आपने। जब मैंने एरो किया उस समय आवाज़ फट रही थी, मतलब फुल करने में फटती है, जब आप रियल में साउंड में सुनोगे जब पता लगता है। अब दोस्तों आपके सामने अगर समस्या है, आपने स्पीकर भी बदल लिया, वोल्टेज वगैरह चेक कर ली, भाई जिसके यहाँ से आया उसने मुझे बता दिया था मतलब पूरी डिटेल में। तो अब ऐसी कंडीशन क्या फंसी होगी जो रिपेयर करने के बाद आईसी फूकने के बाद, इसमें आईसी फूक गई थी, उसके बाद जब आईसी डली उसके बाद में बेस फटने लगी। अब उसका क्या रीज़न रहा जो ऐसी प्रॉब्लम आई। अब मैं आपको एक सीधी सीधी बात बताता हूँ। पहले तो आपको टेस्टिंग बताऊंगा पूरी कैसे करनी है। इसमें क्या है, पहले तो 50 वाट का स्पीकर लगा हुआ है, 10 वाट का हमारा इसमें टोटल लगा हुआ है, और जो हमारा टोटल यानी कि 60 वाट बैठ रहे हैं इसमें, टोटल 60 वाट बैठ रहे हैं एक पर चैनल पे। पर चैनल 60 वाट का लोड है, और आउटपुट में ही इसमें दो स्पीकर लगते हैं भाई, आउटपुट का भी सेम लोड है बिल्कुल। तो अब इसमें करा क्या हुआ है, आईसी के बाद ही तुरंत हमने जब ऐसे इसमें किसी के ऐसे डल गया, इसमें आईसी डाली उसने तुरंत ही इसमें मतलब ये कंडीशन फंस गई। जबकि इसमें उन्होंने कुछ काफ़ी कुछ चेक किया। अब मैं आपको बता दूँ आपको क्या चेक करना है, अब ध्यान देना है। मैंने सारे पेज यहाँ पे खोल लिए हैं इसके, ठीक है, हमने यहाँ पे सारे पेज खोल लिए। अब आपको देखिए सबसे पहले आपको क्या चेक करना है। सबसे पहले आपको देखना है कि ट्रांसफार्मर के वायर तो दिक्कत नहीं है, टूट तो नहीं रहा है, या कोई कनेक्टर तो लूज़ नहीं है। देखिए यहाँ पे सभी कनेक्टर सही लगे हैं और इस पर ग्लू भी डल लिया, बहुत अच्छी बात है। तो दोस्तों अब हमें सबसे पहली कंडीशन में क्या करना है, देखिए इसमें टोटल चार आईसी लगी हुई हैं, दो दो का ब्रिज है, टोटल चार आईसी है, दो आईसी एक साइड पे, दो आईसी एक साइड पे। इसमें क्या था कि एक एक आईसी फूकी थी, जहाँ से आया उन्होंने मुझे सब डिटेल दे दी थी, लेकिन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई थी। अब मैं आपको बताता हूँ, देखिए इसमें क्या किया गया है, एक एक आईसी चेंज हुई हुई है। जैसे एक साइड पे दो आईसी ब्रिज में है तो उसमें एक आईसी खराब होती है, तो भैया जी ने एक आईसी ही बदल दी है उन्होंने, अच्छा है ठीक है बदल दी है। और देखिए यहाँ पे एक आईसी यहाँ पे ये लगाई गई है, एक ही आईसी इस चैनल पे लगाई गई है, तो और बाकी ये दो हमारी ये पुरानी आईसी हैं।
तो अब इसमें एक तो मिस्टेक मुझे अलग ही लग रही है, इसमें कंडीशन क्या कर रखी है देखिए, बीस तीस आई सी जो होती है हमारी उन्नीस वाट की होती है और बीस पचास आई सी होती है हमारी टोटल तीस वाट की, और तीस तीस वाट की दो लगी हुई हैं, यानी कि अपना बहुत पूरा वो कर सकती हैं। तो दोस्तों अगर आपकी आई सी भी ठीक है तो आप ये वाले जो कैपेसिटर मैंने एरो दिखाया है आपको, अगर आपने आई सी भी सही नंबर की डाल दिया तो ये कैपेसिटर आपको चेंज कर देने हैं, आपकी ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हंड्रेड वन परसेंट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप ये कैपेसिटर बदल दोगे और जब आपकी आईसी फूके उसके बाद आईसी बदल के और प्लस में कैपेसिटर बदलने, तो ये हंड्रेड वन परसेंट प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा। लेकिन इसमें अभी मैं जो देख रहा हूँ मुझे फॉल्ट नज़र आ रहा है, इसमें एक बीस तीस लगा रखी है, एक अपनी बीस पचास आई लगी, ये जो आईसी है एक बीस तीस है और एक इसमें बीस पचास, मतलब इसमें वाटेज तो घटा ही दिए। जब सीधी सी बात है आवाज़ बढ़ेगी तो बेस तो फटेगी। तो उससे पहले मैं यहाँ पे एक काम और करके देखूँगा, जिस समय हम इसमें यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, ये देखिए ये दो ट्रैक जो जा रहे हैं ये यहाँ पे आ गए स्पीकर पे, और ये दो ट्रैक आ गए आगे की यहाँ पे दो आईसीओ पे, तो यानी कि ये दो आईसी है अलग पिन पे है, ये दो आईसी अलग पिन पे है, यानी कि दो दो का ब्रिज। तो दोस्तों हमें अब पहले सबसे पहले ऐसी कंडीशन में देखना होगा कि वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं हो रही है। देखिए ये आउटपुट के लिए है, अब अंदर के लिए इनपुट के लिए जा रहे हैं, ठीक है। अब हमें मेन कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करने होंगे, कौन से कब कैसे, अभी थोड़ा ध्यान देना है। यहाँ पे सेट को ऑन करेंगे और साउंड को फुल करेंगे, साउंड को बिल्कुल फुल करेंगे। अब आपको मल्टीमीटर लेना है, डिजिटल मल्टीमीटर जो होता है वही, ठीक है। आपको 20 वोल्ट डीसी पे लगा लेना है, ठीक है। यहाँ पे लग गया, इसको थोड़ा सही से रखता हूँ जो आपको सही दिखे। देखिए अब दिख रहा है, ठीक है। अब आपको सेट को ऑन करना है, आवाज़ को बिल्कुल फुल करना है, वही सॉन्ग प्ले करना है। अब ये जो दो कैपेसिटर लगे हैं हमारे यहाँ पे बारह जीरो बारह के लिए, वही चौदह पंद्रह वोल्टेज बनती है। तो हमें साउंड बिल्कुल फुल करके, थोड़ा सा कैमरा हिल सकता है दोस्तों क्योंकि इसी के ऊपर रखा हुआ काउंटर का, और काफ़ी हैवी बेस है, अच्छी है मतलब इसमें। तो अभी हम यहाँ पे सॉन्ग को प्ले करें, अब वोल्टेज देखेंगे, वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए दस से नीचे नहीं जाने चाहिए, देखिए तेरह तेरह से और नीचे नहीं जा रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए दोस्तों फुल पंच पे भी देखिए तेरह से नीचे नहीं जा रहे हैं। ये देखिए प्लस के वोल्टेज माइनस के वोल्टेज तेरह से नीचे बिल्कुल नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारे वोल्टेज तो ड्रॉप नहीं हो रहे, इसका मतलब सप्लाई सेक्शन हमारा ठीक है, हमारे कैपेसिटर भी ठीक है, हमारे डायोड भी ठीक है और हमारा वो भी। अगर हमारे सब यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप होते तो कैपेसिटर चेंज करके देख लेते, अगर उससे भी नहीं होते तो आपके ऊपर से वोल्टेज कमा, लेकिन सब कुछ यहाँ पे ठीक है, अब वोल्टेज भी क्लियर है। अब आपको देखना है बीस तीस या बीस पचास जो भी इसमें आईसी लगी उसकी पिन नंबर फोर और थ्री, और फोर और फिफ्थ, इनके बीच में आपको शॉर्टिंग चेक करनी है, घुमा फिरा के पिनों को देखना है कि आपकी 300 400 से मतलब चार सौ, साढ़े चार सौ से नीचे नहीं आनी चाहिए रीडिंग। अगर इससे आपकी नीचे रीडिंग आ रही है तो उस कंडीशन में दोस्तों स्पीकर की जो आईसी ये लगी हुई है ये हाफ शॉर्ट हो सकती हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे दोस्तों अगर हम देख रहे हैं तो हमें यहाँ पे आईसी कोई भी शॉर्टिंग नज़र नहीं आ रही है, ठीक है। देखिए कोई भी नज़र नहीं आ रही। अब इसका स्पीकर भी ठीक है, वायर भी ठीक है, कोई कनेक्टर भी लूज नहीं है, ट्रांसफार्मर भी ठीक है, ऊपर से जो वोल्टेज आ रही है वो भी ठीक है, मेन कैपेसिटर पे भी वोल्टेज बिल्कुल क्लियर है, वो ड्रॉप भी नहीं हो रहे हैं, कोई प्रिंट भी नहीं फट रहा है और हमारी यहाँ पे शॉर्टिंग भी नहीं आ रही। अब जो इसमें श्रीमान जी ने फॉल्ट कर रखा है वो क्या प्रॉब्लम है, यहाँ पे मैं अभी आपको दिखा दूँ, वही जो मैंने आपको शुरू में बताया। इसमें ओरिजिनल हमें बीस पचास आई सी डालनी होगी, ओरिजिनल एक डुप्लीकेट भी आती है उसके वाटेज कम होंगे। ओरिजिनल जो होगा उसमें मशीन से ही लिखा होगा बीस पचास और उसका जो कोने में कोड होगा वो आपका पाँच सौ से ऊपर कोड मिलेगा, ठीक है। बीस तीस की ओरिजिनल आईसी की मैंने फुल वीडियो बना रखी है। अब मैं आपको क्या करता हूँ, एक चीज़ का याद रखना है, जब आपका, जब आपकी आईसी मतलब इसमें सपोज करो दो आईसी एक साथ लगी हुई है, एक उसमें से एक आईसी फूक गई है साथ वाली, तो दोस्तों दूसरे आईसी पर उसको बहुत साइड इफेक्ट होता है दोस्तों, दोनों आईसी को चेंज करना होगा। तो इस कंडीशन में दोस्तों एक आईसी तो हमारी ऑलरेडी वो उसके साथ फूकी थी, वो भी हमने चेंज कर देंगे, और एक इसमें एक बीस तीस लगी हुई है वो भी चेंज करनी होगी। तो हमें दोनों ही आईसी इसमें बीस पचास लगानी होगी। उसके बाद साउंड की क्लियरिटी वगैरह सब देख लेना दोस्तों, अभी आपको बिल्कुल लाइव दिखाता हूँ मैं। अभी मैं यहाँ पे दोनों आईसी को जल्दी से निकाल लेता हूँ और मैं आपका आईसी का नंबर भी दिखाऊंगा अभी, और क्या सिचुएशन है वो भी दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे निकाल देते हैं। तो ऐसे ऐसी कंडीशन में दोस्तों ये आपको प्रॉब्लम ट्रैक करनी है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे देखिए दोस्तों जल्दी फास्ट फॉरवर्ड करके ये दोनों आईसी निकाल दिए हैं। इसमें एक आईसी दोस्तों देख सकते हो, एक आईसी बीस तीस है, एक आईसी हमारी बीस पचास है। ये वाली बीस तीस है, ठीक है, ये वाली आईसी बीस तीस हो गई हमारी एस टी की, और ये हमारी ये बीस पचास है, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारी दोनों ही आईसी गलत है इसमें, क्योंकि एक आईसी तो उसके साथ फूकी थी, वो उसमें दोस्तों साइड इफेक्ट तो आ जाता है। तो हमें इसको अब हमें दोनों ही आईसी बीस पचास डालनी होगी। हीट कंपाउंडर वहाँ पे ऑलरेडी लगा हुआ है, ये हमने देख लीजिए यहाँ पे ओरिजिनल एस टी की बढ़िया क्वालिटी वाली बीस पचास आईसी यहाँ पे डालनी है। तो मैं इन्हें दोनों को एक साइड पे लगा के अभी आपको दिखाता हूँ। वैसे दूसरी साइड भी बदलेंगे, फिलहाल जो इंटरनल स्पीकर उसकी बदल के मैं आपको अभी दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। आपको ये काम ज़रूर करना है। अगर ऐसी ये प्रॉब्लम है किंग साउंड वाले, ये ग्यारह पाँच सौ वाले, इनमें ये कॉमन प्रॉब्लम हो चुकी है। ये प्रॉब्लम से आपका दोस्तों समाधान आपका हो जाएगा, आप करके देखना। ये देखिए दोस्तों हमने आईसी यहाँ पे लगा दी है, अब इसकी सोल्डरिंग करेंगे। एक चीज़ का कभी हमेशा याद रखना है, कभी नहीं बोलना, जब कोई भी आईसी आप लगा रहे हो कुछ भी, तो उसमें एक चीज़ करनी है, पहले आपको कंपोनेंट को कस लेना है, उसके बाद सोल्डरिंग करनी है, जिससे कि बाद में प्रिंट वगैरह ना फटे आपके।
तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे सोल्डिंग कर दी है इसकी अच्छे से। अब हमें क्या करना होगा, इसके बीच में जितने भी कार्बन वार्बन है ब्रुश से सफा करके, अपने पेचकस से सफा करके बढ़िया तरीके से सफाई के साथ रख के चेक करना है। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे अच्छे से साफ़ कर लिया है क्लीन, और जल्दी से इसके एक दो पेच लगाते हैं, पूरा प्रॉपर आपको ऊपर करके रख के से सही तरीके से आपको दिखाएंगे। तो फ़िलहाल मैं यहाँ पे दो पेच लगा लेता हूँ, जिससे कि आपको पूरा साउंड में क्वालिटी लगे। तो यहाँ पे हमने देखिए पैक कर लिया है। अब मैं आपको बिल्कुल फुल आवाज़ में बेहतरीन तरह से सब कुछ दिखाता हूँ। पहले भी आपको पूरी तरह से दिखाया हमने। भाई पहले आपने साउंड सुना, अब इसका साउंड सुनना। भाई हमने पहले भी दिखाया था आपको, अब भी दिखाया। ये देखिए दोस्तों हमने इसे उठा दिया है। अब इसको ऑन करते हैं जल्दी से और हम दिखाते हैं। दोस्तों ऑन कर दिया है,
Power on. Bluetooth mode.
ये देखिए, ये देखिए दोस्तों,
Connected.
देखिए, ठीक है, देखिए दोस्तों, देखिए जाली पे बहुत बढ़िया साउंड आ रहा है। दोस्तों इसकी बेस टेबल सब कुछ अब ओके है, तो फाइनली हमने क्लियर कर दिया है। फॉल्ट ऐसे ही आपको क्लियर करना है। तो I hope मेरे भाई आपको वीडियो अच्छे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों शेयर करना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।